Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं Class 10 hindi की वर्कशीट नंबर 64 यानी कार्यपत्रक संख्या 64 के बारे में। आज की इस वर्कशीट में हम बात करने वाले हैं रस की, जिसके बारे में हम पिछली कुछ वर्कशीट से डिस्कस करते आ रहे हैं। आज की इस वर्कशीट में हम दोहराई करेंगे कि रस क्या होते हैं और वो कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 64 यानी कार्यपत्रक संख्या 64 है। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें हम व्याकरण में रस सिद्धांत की पुनरावृत्ति यानी दोहराई करने जा रहे हैं। आज की दिनांक रहेगी 7 December 2020। अब तक हम पढ़ चुके हैं कि रस क्या होता है, यानी किसी काव्य या साहित्य को पढ़ने और सुनने से हमारे मन में जो आनंद की अनुभूति होती है, जो हमें अच्छा लगता है, जो वाह की अनुभूति होती है कि वाह मज़ा आ गया, तो वो रस होता है। यानी हमने कोई कहानी पढ़ी या हमने कोई कहानी सुनी तो कई बार हमें बहुत अच्छा फील होता है उसके मॉरल से या जो कहानी जिस तरीके से बताई गई है उससे, तो वो रस होता है जो हमें आनंद या अच्छा लगता है। रस के चार अंग होते हैं, ये भी हम पढ़ चुके हैं। स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। चार अंग होते हैं। स्थायी भाव वे भाव जो मन में स्थायी रूप से स्थापित रहते हैं, उन्हें हम स्थायी भाव कहते हैं। जैसे हमने कोई कहानी पढ़ी और कहानी पढ़ने के बाद कई बार ये होता है कि हमने कोई कहानी सुनी, जैसे आप मूवी देखते हो, कई दिनों तक उसका असर रहता है, या कुछ ऐसी प्रेरणा होती है जो लंबे समय तक हमारे साथ रहती है उस कहानी की, वो सीख, वो स्थायी भाव होते हैं। और विभाव क्या होते हैं? स्थायी भावों के जो उद्बोधक कारक होते हैं उनको हम विभाव कहते हैं। विभाव में आलंबन विभाव होता है और उद्दीपन विभाव, दो प्रकार के होते हैं। यानी कि स्थायी भाव है वो क्यों पैदा हुआ, जिस कारण से पैदा हुआ उसको हम विभाव कहेंगे। उसके बाद अनुभाव आता है। अनुभाव क्या होता है कि हमारे मन में जो उत्पन्न भाव है उनको व्यक्त करने वाली शारीरिक प्रक्रिया है वो अनुभाव कहलाती है। जैसे हमें अच्छा लगा किसी चीज़ को देख करके, अच्छा लगने के बाद हमने वहाँ पर खुश हुए, डांस करना शुरू कर दिया हमने, या हमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ गया। अब कॉन्फिडेंस आ गया वो हमारे चेहरे से दिखता है, हम नृत्य करें वो हमारे शारीरिक भाव से दिख रहा है, हम दुखी हुए हमारी आंखों से जो आंसू निकले उससे दिख रहा है। तो ये जो हमारे मन में जो भाव है उसको हम अपने शरीर से कैसे व्यक्त करेंगे, किस तरीके से वो दिखेगा कि रोमांचक है ये, या फिर बहुत दुखी हुए हम, या बहुत ज़्यादा खुश हुए, वो हम अपने अलग अलग जो भाव भंगिमाएं होती है शरीर से उसे दिखाते हैं, तो उनको बोलते हैं हम अनुभाव। अनुभाव है वो आठ प्रकार का होता है: स्तंभ, सवेद, रोमांच, भंग, कंप, विवरणता, अश्रु तथा प्रलय। प्रलय यानी जब हम क्रोधित होते हैं। तो ये वो अनुभाव क्या है कि जो हमें आनंद की प्राप्ति हुई, जो हमें अच्छा लगा कहानी सुनने के बाद या किसी काव्य साहित्य को पढ़ने या सुनने के बाद, तो उसको हमने कैसे शरीर से व्यक्त किया, वो अनुभाव कहलाएगा। उसके बाद चौथा जो अंग होता है रस का, वो होता है संचारी भाव। संचारी भाव होता है जो मन में आने जाने वाले भावों को संचारी भाव कहते हैं, यानी कि थोड़ी देर के लिए हमारे मन में कोई भाव आया, उसके बाद वो चला गया, यानी कि समाप्त हो गया, वो स्थायी तौर पर नहीं रहता, उनको संचारी भाव कहते हैं। संचारी, संचार का ही अर्थ ये होता है आना या जाना, ओके, यानी कि ये स्थायी भाव नहीं होते। मन में भाव तो पैदा हुआ कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए क्रोध क्रोध आया, कुछ देर के लिए हम क्रोधित हो गए, या कुछ देर के लिए हम खुश हो गए, या कुछ देर के लिए द्रवित हो गए, हमें दया आई किसी करैक्टर को, किसी पात्र को देख करके या उसको सुन करके या पढ़ करके, तो वो संचारी भाव है जो थोड़ी समय के लिए हमारे मन में रहते हैं। संचारी भावों की संख्या सर्वाधिक होती है, ये तैंतीस होती है। इन संचारी भाव की बात करें तो उनमें मुख्य तौर पर जो संख्या है उनमें हर्ष, विषाद, सास, लज्जा, ग्लानि, चिंता, शंका, वो सभी चीज़ें जो हमारे मन में थोड़ी देर के लिए आते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम कोई टीवी सीरियल देख रहे हैं, ये भी एक कहानी का अंग है। अब उसको देखते हुए कुछ देर के लिए चिंता हो जाती है, क्योंकि हम उस करैक्टर के साथ, उस पात्र के साथ बह रहे होते हैं, उसके साथ चल रहे होते हैं। हम थोड़ी देर के लिए भूल जाते हैं कि नहीं ये काल्पनिक कहानी है, तो वो चिंता हमने पैदा हुई या कुछ शंका पैदा हुई कि अब क्या होगा, कैसे हुआ। उसी तरीके से असूया, अमर्ष, मोह, गर्व, उत्सुकता, उग्रता, चपलता, दीनता, जड़ता, आवेग, निर्वेद, धृति, मति, विबोध, वितर्क, श्रम, आलस्य, निद्रा, स्वपन, स्मृति, मद, उन्माद, यानी बहुत सारे ये तैंतीस संचारी भाव हैं जो हमारे मन में उत्पन्न होते हैं कुछ क्षण के लिए जब हम उस कहानी को पढ़ते हैं या सुनते हैं या उसको टीवी सीरियल के माध्यम से हम अगर उसको देख रहे हैं तो भी। तो ये भाव है संचारी भाव। संचारी भाव क्या है कि ये अस्थायी भाव कह सकते हैं इनको, जो थोड़ी समय के लिए हमारे मन में पैदा होते हैं जब उस कहानी को पढ़ रहे या देख रहे हैं। तो ये हमने पढ़े अभी तक कितने चार अंग होते हैं रस के। स्थायी भाव होते हैं, विभाव, अनुभाव और चौथा है संचारी भाव। रस सिद्धांत है, जिन रस के बारे में हम पढ़ रहे हैं इस वर्कशीट में, उसके प्रणेता आचार्य भरत मुनि है, जिन्होंने रसों के बारे में बताया था। उन्होंने नौ प्रकार के रस बताए थे। अब हालांकि रसों की संख्या ग्यारह मानी जाती है। चलिए हम देखते हैं वो कौन-कौन से रस है। इसमें जो रस है उस प्रत्येक रस का एक स्थायी भाव भी होता है। तो यहाँ पर वो रस दिए गए हैं। पहला जो रस है श्रृंगार रस है, इसका स्थायी भाव है वो रति होता है। करुण रस है, इसका स्थायी भाव होता है वो शोक होता है। रौद्र रस है, उसका स्थायी भाव क्रोध होता है।
वीर रस है, उसका स्थायी भाव उत्साह होता है, यानी कि जब वीर रस है तो हमारे मन में भी उत्साह पैदा होता है। ऐसे ही रौद्र रूप जब हम पढ़ते हैं या सुनते हैं तो हमारे मन में क्रोध पैदा होता है। ऐसे ही हास्य रस है तो हास्य रस से हमारे मन में क्या पैदा होगा? हास्य पैदा होगा, हम भी खुश होंगे। शांत रस है तो हम हमारे मन में निर्वेद या शांत भाव पैदा होगा। भयानक रस है, बहुत कुछ भयानक दिखाया जा रहा है, पढ़ रहे हैं या सुन रहे हैं, तो हमारे मन में भी थोड़ी देर के लिए भय पैदा हो जाता है। अद्भुत रस है तो उससे विस्मय पैदा होता है। विभत्स रस है तो उससे घृणा पैदा होती है हमारे मन में, तो घृणा स्थायी भाव है इसका। वात्सल्य और भक्ति रस जो नए जोड़े गए रस हैं, वात्सल्य जिससे प्रेम, ममता, स्नेह पैदा होती है, जैसे किसी कहानी में किसी बच्चे को दिखाया गया है बड़ी मासूमियत के साथ, तो वात्सल्य रस होगा वहां पर और हमारे मन में स्नेह, प्रेम या ममता पैदा होगी। ऐसे भक्ति रस है तो इससे वैराग्य या अनुराग हमारे मन में पैदा होता है। तो ये जितने रस होते हैं उतने ही स्थायी भाव होते हैं, यानी कि हर रस का एक स्थायी भाव होता है जो हमारे मन को प्रभावित करता है लंबे समय के लिए। तो ये थी हमारी वर्कशीट। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। आज की इस वर्कशीट में भी आसान प्रश्न रहेंगे, कुल चार क्वेश्चन दिए गए। पहला जो क्वेश्चन दिया गया, अनुभाव किसे कहा गया और अनुभावों की संख्या कितनी है? तो मन में उत्पन्न भावों को व्यक्त करने वाली शारीरिक प्रक्रिया है, उसको हम अनुभाव कहते हैं। यानी कि मन में जो उत्पन्न हुए भाव उनको हमने किस तरीके से व्यक्त किया, उनको व्यक्त करने वाली शारीरिक प्रक्रिया को हम अनुभाव कहते हैं। अनुभावों की संख्या आठ होती है। उसके बाद दूसरा जो प्रश्न दिया गया कि संचारी भाव किसे कहा गया और संचारी भाव की संख्या कितनी है? तो मन में आने जाने वाले भावों को हम संचारी भाव कहते हैं, यानी कि ये स्थायी नहीं होते। यह भाव स्थायी भाव के साथ उत्पन्न होकर कुछ समय बाद समाप्त हो जाते हैं, इसलिए इनको अस्थायी भाव भी कहा जाता है। संचारी भावों की संख्या तैंतीस होती है। उसके बाद तीसरा प्रश्न दिया गया कि रस सिद्धांत के प्रणेता कौन है और उन्होंने रसों की संख्या कितनी बताई है? तो रस सिद्धांत के प्रणेता है वो आचार्य भरत मुनि है। उन्होंने नौ प्रकार के रसों की व्याख्या की है, यानी नौ प्रकार के रस बताए हैं। हालांकि अब रसों की संख्या ग्यारह मानी जाती है। उसके बाद चौथा और अंतिम लास्ट क्वेश्चन है इस वर्कशीट का, अनुभावों के कितने प्रकार हैं, उनके नाम लिखना है। तो अनुभाव हैं वो आठ प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। पहला है स्तंभ, उसके बाद सवेद, रोमांच, भंग, कंप, विवणता, अश्रु तथा प्रलय। तो टोटल हमारे आठ प्रकार के अनुभाव रहेंगे। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.